इस वीडियो में हम लोग एक पोएम का पोस्टमार्टम करेंगे जिसका नाम है टू His Coy Mistress. इस पोएम को लिखा था famous metaphysical poet Andrew Marvell ने। Andrew Marvell second generation metaphysical poet थे, जॉन डन के बाद के पोएट थे दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग ढंग से इस पोएम का मतलब समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपको लाइन बाय लाइन समरी समझनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अभी जाकर देख लीजिए। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
पहली बार जब बच्चे इस कविता को पढ़ते हैं तो उनके दिमाग में ज़रूर ये सवाल आता होगा कि सिलेबस बनाने वाले के दिमाग में क्या आ रहा होगा जो उसने इस पोएम को सिलेबस में डाला। इस पोएम को पढ़ने से हमारी ज़िंदगी में क्या वैल्यू ऐड होगी। इस कविता में एक लवर है, मैं आपको बता देता हूँ समरी। एक लवर है अपने बिलवेड से जल्दी जल्दी सेक्स करने के लिए कह रहा है। अब ऊपरी सतह से सरफेस लेवल पर अगर हम देखें तो बड़ी वाहियात और अश्लील पोएम लगती है, लेकिन यकीन मानो एक बार जो आपने इसकी गहराई में जाना शुरू किया तो आपको लगने लगेगा जैसे ये कविता अपने आप में एक फिलॉसफी है। आपको Andrew Marvell में ओशो के दर्शन होंगे। Andrew Marvell जो इस कविता को लिखने वाले पोएट हैं, इनके टाइम पर एक बड़ी फेमस फ्रेज चलती थी, कार्पे डियम। स्पेलिंग नोट कर लो, C A R P E D I E M. इसका मतलब होता है सीज your day, आज के दिन को जी लो, कल किसने देखा। और बात सच भी है, ये बात सच भी है। किसी चीज़ से जब हमें प्लेजर मिल रहा है, सुख मिल रहा है, तो उस सुख को अभी क्यों ना भोग लिया जाए। किस चीज़ का हम इंतज़ार कर रहे हैं। अगर हम अपने खूबसूरत शरीर को सहेज कर अलमारी में सजा लेंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ऐसा नहीं है। यहाँ पर पोएट Andrew Marvell अपने बिलवेड से बोल रहे हैं कि ऐसा नहीं है दुनिया में तुम आखिरी अप्सरा हो, तुमसे पहले भी बहुत आ चुकी हैं, तुम्हारे बाद में भी बहुत आएंगी। और इतिहास गवाह है इस बात का कि मौत हर किसी को आनी है। मृत्यु एक ऐसा सत्य है जिसे कोई नहीं टाल सकता। इंसान की एक एवरेज लाइफ होती है सत्तर साल, अस्सी साल, और आज के टाइम पे तो सिर्फ पचास साल के आसपास। तो अगर हमारे पास हज़ारों साल होते, यहाँ पर पोएट Andrew Marvell अपने बिलवेड से बोल रहे हैं कि हमारे पास अगर हज़ारों साल होते तो तुम नखरे करती मैं मानता, तुम नखरे करती मैं मानता, मैं सब समझ लेता, लेकिन ऐसा नहीं है ना डार्लिंग, हमारे पास सिर्फ सत्तर अस्सी साल हैं, तो हमें आज के दिन को एंजॉय कर लेना चाहिए।
जैसा कि पोएट पोएम की स्टार्टिंग की दो लाइंस में बोलता है, had we but world enough and time this coyness lady were no crime. अगर हमारे पास इतना समय होता कि हम हज़ारों साल जी लेते तो तुम्हारा ये शर्मीलापन, ये कॉयनेस कोई क्राइम नहीं थी। साथ ही साथ पोएट यहाँ पर इमेजिन भी करता है, कल्पना करता है कि मान लो, एक बार के लिए मान लो कि इंसान के पास हज़ारों सालों की ज़िंदगी होती तो मैं क्या करता। यहाँ पर पोएट बोलता है कि तो मैं 200 साल तो तुम्हारे शरीर के सिर्फ एक हिस्से की तारीफ में लगाता, सिर्फ 200 साल तो तुम्हारे शरीर के एक हिस्से की तारीफ में लगाता। लेकिन ऐसा नहीं है ना डार्लिंग, समय का पहिया तेज़ी से चल रहा है, मैं उसकी आवाज़ सुन सकता हूँ। एंड में हम सबको मर ही जाना है, तो क्यों ना आज एंजॉय करके मरे। एंजॉयमेंट एक ऐसी चीज़ है जो डेथ का सामना कर सकती है, क्योंकि मौत के बाद कुछ नहीं है। जो लोग सारी ज़िंदगी नाम, शोहरत, पैसा कमाने के लिए भागते फिरते हैं और दूसरी तरफ दूसरे लोग जो आवारा ज़िंदगी जीते हैं, दोनों कोई अलग-अलग जगह नहीं जाएंगे। जन्नत जहन्नुम सब धोखा है, आज को जी लो यही मौका है। मौत के बाद एक ऐसा रेगिस्तान मिलेगा जिसका कोई अंत नहीं होगा। और पोएट भी यहाँ पर यही बोल रहा है कि मुझे मौत से डर नहीं लगता, बल्कि मौत हमारे इस एंजॉयमेंट को काट देगी। मौत के पास वो ताकत है कि हमारे इस एंजॉयमेंट को भी अपने साथ में लेकर चली जाएगी जो आज हम कर सकते हैं। हमारे पास बॉडी है, एंड में इस बॉडी का क्या होगा, वो अपने बिलवड से कहता है एंड में कुछ नहीं होना, अगर मुझे ये तुम्हारी बॉडी नहीं मिली तो मौत के बाद कब्र में कीड़े तुम्हारी बॉडी को खाएंगे। कम से कम मैं उन कीड़ों से गया गुजरा तो नहीं हूँ। वैसे तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस पोएम का मेन आइडिया समझ में आया होगा। कार्पे डियम, सीज your day, ऐसी सीरियस बातों को प्लेफुल वर्ड्स का यूज़ करके समझने का नाम ही था मेटाफिजिकल पोएट्री।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये पोएम का जो मेन आइडिया था वो समझ में आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।